Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है विंटर ओलंपिक्स 2022। फ्रेंड, ये वीडियो, ये जो टॉपिक है ये आपके एग्ज़ाम पर्पज़ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज़ बन सकते हैं जो कि आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं उन सभी को कवर करेंगे कि विंटर ओलंपिक्स कहाँ शुरू हुए हैं, ये कौन सा एडिशन है, विंटर ओलंपिक्स कब से हुए हैं, किस कंट्री ने कितने मेडल्स जीते हैं, सबसे मेडल्स, सबसे ज़्यादा मेडल्स किसने जीते, इंडिया ने क्या कोई मेडल जीता है। सो इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में फुल एक्सप्लेनेशन के साथ बात करेंगे। तो अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं तो फ्रेंड ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। तो चलिए इस क्लास की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन पहले से। सबसे पहला क्वेश्चन है, where was the Beijing Winter Olympics 2022 held. इस बार जो ये बीजिंग विंटर ओलंपिक्स, वैसे नाम से ही आपको आइडिया बनी गया होगा कि ये कहाँ पे इसका आयोजन हुआ है। तो इसका आयोजन हुआ है चाइना बीजिंग में। तो याद रखिएगा, सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है कि इस बार ये जो विंटर ओलंपिक्स हुए हैं इनका आयोजन कहाँ पे हुआ है। तो चाइना में बीजिंग शहर में इसका आयोजन हुआ है। विंटर ओलंपिक्स देखिए ये मेजर कंपटीशन होते हैं स्पोर्ट्स में जो कि खेले जाते हैं ice, ice skating, ice hockey, skiing and figure skating are some of the popular sports played in winter sports. तो भाई विंटर के सीज़न में जो गेम्स होते हैं ना, तो अ, उनका एक मेजर कंपटीशन होता है जिन्हें कहा गया है winter Olympics. Beijing is the only city in China where both the summer Olympics and the winter Olympics have been held. तो देखिए जो समर ओलंपिक्स हुए थे वो भी बीजिंग में हुए और विंटर ओलंपिक्स भी बीजिंग में हुए हैं। समर ओलंपिक्स को 2008, अ, से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, अ, 2008 and winter Olympics has been organised in 2022। तो जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है इनका आयोजन 2008 में तथा शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन 2022 में हुआ है। तो देखिए इसका कहने का मतलब ये है, आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि दो हज़ार आठ, 2008 में समर ओलंपिक्स जो हुए थे वो बीजिंग में हुए थे और विंटर ओलंपिक्स तो हैं बीजिंग में 2022 में हुए हैं। तो बीजिंग की बात हो रही है क्योंकि दोनों ही बीजिंग ही ऐसी शहर है जहाँ पे दोनों ओलंपिक्स को खेला गया है। बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की, which edition of Beijing Winter Olympics was played in 2022। अब बात आती है कि ये कौन सा संस्करण इस बार खेला गया है। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ट्वेंटी फोर्थ एडिशन। तो ध्यान रखिएगा इस बार जो ये विंटर ओलंपिक्स का कौन सा एडिशन था, ट्वेंटी फोर्थ एडिशन था। पहला जो विंटर ओलंपिक था ये 1924 में फ्रांस के शमनिक्स शहर है वहाँ पे इसका आयोजन किया गया था। तो साथ ही साथ में हम क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको भी कवर करते चलेंगे ताकि ये जो पूरा टॉपिक है ईजिली आप हैंडल कर सके एग्जाम में।
इसके बाद देखिए when was the Beijing Winter Olympics 2022 held. तो इनका जो आयोजन है कब से कब तक हुआ? तो फ्रेंड 4 फरवरी से ये शुरू हो गए थे और 20 फरवरी तक चले थे। तो इस बार जो बीजिंग विंटर ओलंपिक्स है 4 से 20 फरवरी के बीच में इनका आयोजन किया गया। नेक्स्ट है what was the mascot of Beijing Winter Olympics 2022। तो बीजिंग जो इस बार का ये जो ओलंपिक है इसका शुभंकर, इसका मैस्कॉट किया है, तो उसका नाम है बिंग डुएन डुएन। ठीक है, तो बिंग डुएन डुएन इसका मैस्कॉट है और ये पांडा है, ठीक है, एक फैट जियांट पांडा है जिसको नाम दिया गया है बिंग डुएन डुएन। तो चाइना के देखिए लैंटर्न जो है शुए रॉन रॉन, इनके द्वारा अनाउंसमेंट करी गई थी, एक ऑफिशियली इस मैस्कॉट की अनाउंसमेंट जो है इनके द्वारा करी गई थी। तो पूछ सकते हैं कि अनाउंसमेंट किसके द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, how many sports were included in Beijing Winter Olympics 2022। तो टोटल कितने खेलों को इसमें शामिल किया गया? तो राइट आंसर is 7। तो फ्रेंड याद रखेंगे Beijing Winter Olympics 2022 में टोटल 7 जो स्पोर्ट्स हैं उनको इंक्लूड किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं 109 जो थे वो इवेंट्स हुए थे 15 सब्जेक्ट्स में अक्रॉस दी 7 स्पोर्ट्स। अगला है what was the motto of Beijing Winter Olympics 2022। बात करते हैं कि इसका मोटो क्या है। तो फ्रेंड इसका मोटो है together for a shared future. तो बीजिंग विंटर ओलंपिक्स का जो आदर्श वाक्य है वो है together for a shared future. इसके बाद है which country topped the medal tally in Beijing Winter Olympics 2022। तो जब ये कंप्लीट हो गया तो देखिए सबसे ज़्यादा जो मेडल्स हैं वो किसने जीते हैं। आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो मेडल टैली है उसमें टॉप पर कौन सा देश है, तो याद रखिएगा नॉर्वे है, जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये ज़रूर पूछेंगे। तो टॉप कंट्री जिसने सबसे ज़्यादा मेडल्स लिए हैं वो नॉर्वे है। तो देख सकते हैं टोटल 37 मेडल्स हैं, जिसमें 16 गोल्ड, 8 सिल्वर और 13 ब्रॉन्ज है। सेकंड पे जर्मनी है, टोटल 27 मेडल्स, 12 गोल्ड, 10 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल। चाइना रहा वहीं तीसरे प्लेस पर, जिसमें 9 गोल्ड, 4 सिल्वर और 2 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो नॉर्वे जो है लगातार दूसरी बार विंटर ओलंपिक्स में जो मेडल टैली है उसमें टॉप पर रहा है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है friend, how many medals did India win in the Beijing Winter Olympics 2022।
तो भारत ने इसमें कुल कितने पदक जीते हैं? तो फ्रेंड ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, नील, यानी भारत ने इसमें कोई भी पदक नहीं जीता है, ज़ीरो, शून्य या नील आप कुछ भी बोल सकते हैं। और भारत के सिर्फ एक ही एथलीट थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद which country won the maximum number of gold medal in Beijing Winter Olympics 2022? भाई सबसे ज़्यादा मेडल किसने जीते थे? नॉर्वे ने जीते थे, और नॉर्वे ने ही सबसे ज़्यादा फ्रेंड गोल्ड मेडल जीते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। तो नॉर्वे ने देख सकते हैं टोटल 16 गोल्ड जीते हैं। वहीं सेकंड प्लेस पे जर्मनी जिसने 12 गोल्ड, और चाइना ने तीसरे नंबर पे रहा चाइना जिसने 9 गोल्ड मेडल इसमें जीते टोटल। अगला है the only player from India who qualified in Beijing Winter Olympics. तो मैंने अभी आपको बताया कि सिर्फ एक ही आपके लिए एक ही प्लेयर हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया था इंडिया की तरफ से, और उनका नाम क्या है? आरिफ खान उनका नाम है, जिन्होंने बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया। तो मोहम्मद आरिफ खान ये अल्पाइन स्कीयर खेल से हैं और ये जम्मू कश्मीर यूटी से बिलोंग करते हैं। तो इनका नाम आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि बताइए कौन से वो प्लेयर, कौन से वो एथलीट हैं जिन्होंने बीजिंग ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया था। नेक्स्ट है in which stadium was the opening ceremony of Beijing Winter Olympics 2022 held. कहाँ पर जो है इसका उद्घाटन समारोह का आयोजन किया गया था? तो स्टेडियम का नाम है बर्ड्स नेस्ट स्टेडियम, जहाँ पे इसकी ओपनिंग सेरेमनी है इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है question, who was the flag bearer of India in the opening ceremony. तो भाई जब इसका ओपनिंग समारोह हुआ था उस दौरान फ्लैग बियरर जिसे कहा जाता है ध्वजवाहक, तो भारत के ध्वजवाहक कौन थे? तो आप समझ ही गए होंगे भारत की तरफ से जो एक ही प्लेयर हैं वही यहाँ पर फ्लैग बियरर थे भारत की तरफ से। Next, who was the flag bearer of India in the closing ceremony of the 2022 Winter Olympics? तो आंसर हो जाएगा नन, यानी इसकी क्लोजिंग सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक कोई भी नहीं थे, लेकिन ओपनिंग सेरेमनी में ध्यान रखिएगा ओपनिंग सेरेमनी में कौन थे? आरिफ खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, how many countries including India participate in the Beijing Winter Olympics 2022? तो भारत समेत कुल कितने देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया? राइट आंसर इज 91। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा 91 देशों के टोटल 2900 प्लेयर्स ने बीजिंग ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट है who was the chef de mission of India for the Beijing Winter Olympic. तो बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक के लिए भारत के शेफ डी मिशन कौन थे? आंसर हो जाएगा फ्रेंड हरजिंदर सिंह।
अगला क्वेश्चन है, when will the next winter Olympic be held after 2022? तो देखिए 2022 में तो हो गया, अब अगला जो विंटर ओलंपिक होगा इसका आयोजन होगा 2026। याद रखेंगे फ्रेंड, चार सालों के बाद जो ओलंपिक्स है इनका आयोजन किया जाता है। तो 2022 के बाद अगला होगा 2026 में मिलान और कॉर्टिना डी एम्पेजो इटली में इसका आयोजन किया जाएगा। इसके बाद देखिए, where was the winter Olympics before 2022 played in 2018? भाई देखो 2022 से पहले कहाँ कब खेला गया था? 2018 में। पूछा गया है कि 2018 वाला कहाँ पर खेला गया था, तो साउथ कोरिया में प्योंगचांग जगह है, वहाँ पे इसे खेला गया था। तो याद रखिएगा, एक पुराना एडिशन और इससे एक नेक्स्ट एडिशन, इन दोनों के बारे में हमें पता होना चाहिए। सबसे पहला जो विंटर ओलंपिक्स है इसका आयोजन कब किया गया था? राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड 1924 में। तो पहला जो विंटर ओलंपिक्स है इसका आयोजन हुआ था 1924 में। Question next is, where was the first winter Olympics held in 1924? अब 1924 में भी कहाँ पे हुआ था? तो फ्रांस में जगह है शमोनिक्स, जहाँ पे पहला जो विंटर ओलंपिक्स है ये खेला गया था। इसके बाद है, भारत ने पहली बार विंटर ओलंपिक्स में किस साल में पार्टिसिपेट किया? तो याद रखिएगा, देखिए 1924 में तो शुरू हो गए थे, लेकिन इंडिया ने पहली बार इसमें 1964 में पार्टिसिपेट किया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो यहाँ पे हम सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे जितने भी आपके विंटर ओलंपिक्स से बन सकते हैं। 1964 में जो विंटर ओलंपिक्स हुए थे ये ऑस्ट्रिया के इंसबर्ग जगह है वहाँ पे खेला गए थे। तो पहली बार इसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था और पहले इंडियन एथलीट जिन्होंने 1964 के विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया उनका नाम पूछ सकते हैं जेरेमी बुजाकोप्सी, जिन्होंने कम्पीट किया था मेंस की downhill alpine skiing event में। वहीं देखिए एक और नाम आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, आ, नाम है शैलजा कुमार। इन्होंने अपना नाम एक हिस्ट्री बनाई थी क्योंकि ये पहली वुमेन बनी थी जिन्हों इंडिया की तरफ से जिन्होंने विंटर ओलंपिक गेम्स में भारत के लिए पार्टिसिपेट किया, भारत के लिए ये उन्होंने इसमें कम्पीट किया है। तो ये दोनों नाम ध्यान रखिएगा और इंडिया का भी ध्यान रखिएगा कि 1964 में इंडिया ने पहली बार विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया। अगला है देखिए, who was the only Indian player to qualify in winter Olympics six time? तो 1988 से 2018 के बीच में एकमात्र भारतीय कौन हैं जिन्होंने छः बार इसके लिए क्वालिफाई किया है? तो उनका नाम है शिवा केशवन।
नेक्स्ट है friend, when is the Olympic day celebrated every year? हर साल ओलंपिक दिवस के रूप में, हर साल ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड तेईस जून को ओलंपिक डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। When did the Olympic games started? Olympic की शुरुआत कब हुई थी? तो फ्रेंड 6 अप्रैल 1896 को ओलंपिक की शुरुआत की गई थी। फर्स्ट जो ओलंपिक यानी वुमेन, पहली बार ओलंपिक में वुमेन्स ने कब पार्टिसिपेट किया था? 1900 में। कहाँ पे हुए थे ये? पेरिस फ्रांस में हुए थे। तो इस ओलंपिक में पहली बार जो फीमेल है उन खेलों में महिला इनका इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। यूनानी कैलेंडर की यानी जो ग्रीक कैलेंडर है उसके अकॉर्डिंग बात करें तो पहला जो ओलंपिक खेल है वो हुआ था ओलंपिया, मतलब इसका नाम ओलंपिया पड़ा था 1776 बीसी में। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। The 2020, uh, 2012 London Olympics saw a female athlete being sent by all participating countries for the first time. भाई 2012 में जो लंदन में ओलंपिक्स हुए थे ना, उसमें पहली बार जितने भी इसमें पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज़ थी ना, उनके द्वारा फीमेल एथलीट को भेजा गया था। याद रखेंगे ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगला है पहला ओलंपिक गेम कहाँ पे खेला गया था? तो पहला जो ओलंपिक गेम है ये खेला गया था ग्रीस में भी, कहाँ पे? एथेंस में। तो याद रखेंगे कहाँ पे खेला गया था। पहला जो देखिए विंटर ओलंपिक अगर बात करेंगे तो वो ध्यान रखेंगे 1924 में फ्रांस के शमोनिक्स में खेला गया था। इसके अलावा पहला जो पैरा ओलंपिक गेम खेले गए थे ये 1960 में खेले गए थे, कहाँ पे? रोम इटली में। क्रिकेट को पहली बार ओलंपिक में इंक्लूड किया था, सिर्फ एक ही बार इंक्लूड किया गया अभी तक 1900 में, जो कि पेरिस फ्रांस में खेले गए थे। तो एक ही बार क्रिकेट ओलंपिक में शामिल हुआ है, उसके बाद आगे क्रिकेट को कंटिन्यू नहीं किया गया ओलंपिक में। अगला है who is credited with starting the Olympic game. Olympic खेलों की शुरुआत का श्रेय किसे जाता है? Right answer is Pierre de Coubertin. तो इन्हें जाता है ओलंपिक गेम्स को शुरू करने का क्रेडिट। और जो ओलंपिक का लोगो है ना, वो भी किसके द्वारा डिज़ाइन किया गया है? पियरे डी कॉर्बर्टिन के द्वारा डिज़ाइन किया गया है। ओलंपिक गे, लोग ओलंपिक गेम का जो लोगो है इसे पहली बार 1920 में जो ओलंपिक हुए थे बेल्जियम में, उसमें पहली बार इसे यूज़ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है वो कितने साल के या कितने वर्षों के अंतराल पर किया जाता है? तो ये चार साल के बाद इनका आयोजन किया जाता है।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक का जो लोगो होता है उस पर कितने रिंग्स होते हैं? तो आपने देखा होगा इस तरीके से ओलंपिक के लोगों में ना रिंग्स होते हैं। तो वैसे आप, आप समझ गए होंगे कि टोटल फाइव रिंग्स होती हैं, लेकिन इन फाइव रिंग्स के कलर्स भी होते हैं और ये हर कलर किसी ना किसी कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो आप देख सकते हैं ये है ओलंपिक का जो लोगो है, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं जो कि डिफरेंट कॉन्टिनेंट को आ, आ, क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। तो कलर कौन सा है? Blue, black, red, yellow and green. तो ब्लू रिप्रेजेंट करता है यूरोप कॉन्टिनेंट को, ब्लैक अफ्रीका, रेड अंटार सॉरी अमेरिका, येलो रिप्रेजेंट करता है एशिया को और ग्रीन रिप्रेजेंट करता है ऑस्ट्रेलिया को। तो ये सभी कॉन्टिनेंट भी आपको ध्यान रखने हैं कलर वाइज, क्योंकि ये एग्ज़ाम में पूछते हैं। इसके बाद है पहली बार जो मैस्कॉट है उसे ओलंपिक में कब शामिल किया गया था? तो फ्रेंड 1972 में पहली बार जो है मैस्कॉट को शामिल किया गया था, याद रखेंगे। For the first time in which Olympics the mascot was included, तो याद रखेंगे तो 1968 में ग्रीन होल में शामिल किया गया था। इस शुभंकर का नाम क्या था? शुश। वहीं समर ओलंपिक्स में 1972 का जो समर ओलंपिक हुआ था म्यूनिक में, उसके मैस्कॉट का नाम क्या था? वॉल्टी था। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद देखिए in which year did India send its team to the Olympic game. तो भारत ने किस वर्ष में ओलंपिक खेलों में अपनी टीम भेजी थी? तो आंसर हो जाएगा 1920 में भेजी थी। 1920 का जो समर ओलंपिक था वो सेवेंथ एडिशन था और ये हुआ कहाँ पे था? तो बेल्जियम में एंटवर्प जगह है, वहाँ पे इसे ये हुआ था। और भारत ने पहली बार देखो विंटर ओलंपिक्स में हिस्सा लिया था 1964 के, और इसका आयोजन हुआ था ऑस्ट्रिया के इंसबर्ग में। तो दोनों ध्यान रखो, विंटर ओलंपिक्स में पहली बार 1964 में, समर ओलंपिक में 1920 में। अगला है कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ओलंपिक गेम्स को रेगुलेट करती है? तो आईओसी यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी इसको क्या करती है और रेगुलेट करती है। इस कमेटी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ल्यूसेन स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। Who is the current president of International Olympic Committee? Right answer हो जाएगा फ्रेंड थॉमस बैक इसके करंट प्रेसिडेंट हैं। तो देख सकते हैं आप कि इसके जो करंट प्रेसिडेंट है थॉमस बैक, ये नाइन्थ नौवें नंबर के प्रेसिडेंट बने हैं। बात करते हैं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की ऑफिशियल लैंग्वेज की, तो इंग्लिश और फ्रेंच इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो आंसर हो जाएगा option number C. How many are members country of the International Olympic Committee? तो इसमें टोटल कितने मेंबर हैं? तो फ्रेंड इसमें टोटल है 105 मेंबर्स। तो यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चन हमारे हो जाते हैं विंटर ओलंपिक से रिलेटेड। अब एक कोई छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं कि हमने कौन-कौन से क्वेश्चंस को पढ़ा है।
तो देखिए, सबसे पहले हमने पढ़ा था कि बीजिंग विंटर ओलंपिक्स ये हुए कहाँ पे, तो बीजिंग चाइना में हुए। इस बार इनका ये कौन सा एडिशन खेला गया था, तो ट्वेंटी फोर्थ एडिशन खेला गया था। When was Beijing Winter Olympics held, कब से कब तक इनका आयोजन हुआ, चार फरवरी से बीस फरवरी तक। इस बार बीजिंग विंटर ओलंपिक का मैस्कॉट क्या था, बिंग डुएन डुएन, जो कि एक पांडा, एक फैट जियांट पांडा है। How many sports were included in the Beijing Winter Olympics, तो आंसर is seven. इसके बाद देखिए बीजिंग विंटर ओलंपिक्स 2022 का मोटो क्या है, मोटो क्या था, together for a shared future. कौन सी कंट्री ने सबसे ज़्यादा मेडल जो है लेके टॉप पोजीशन हासिल करी मेडल टैली में, तो नॉर्वे के पास सबसे ज़्यादा मेडल्स थे। How many medal did India win Beijing Winter Olympics 2022? Zero. तो इंडिया के द्वारा कोई भी मेडल इसमें नहीं जीता गया। कौन सी कंट्री के पास सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल्स हैं बीजिंग विंटर ओलंपिक्स में, तो नॉर्वे के पास सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल हैं। Only player from India who qualified in Beijing Winter Olympics, the answer is Arif Khan. इसके बाद देखिए कौन से स्टेडियम में इसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई, तो स्टेडियम का नाम है बर्ड नेस्ट स्टेडियम। इंडिया की तरफ से ओपनिंग सेरेमनी में फ्लैग बियरर कौन थे, आरिफ खान। और अगर क्लोजिंग सेरेमनी की बात करें तो इंडिया की तरफ से कोई भी नहीं थे क्लोजिंग सेरेमनी में फ्लैग बियरर। टोटल कितनी कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया है बीजिंग विंटर ओलंपिक्स 2022 में, तो 91 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया। इस ओलंपिक में chef de mission of India कौन थे भारत की तरफ से, तो Harjinder Singh is the right answer. Next है अगला जो विंटर ओलंपिक्स होगा ये कब इसका आयोजन किया जाएगा, तो 2026 में इसका आयोजन किया जाएगा। 2022 से पहले देखिए 2018 में जो विंटर ओलंपिक्स खेले गए थे इनका आयोजन हुआ था साउथ कोरिया के प्योंगचांग में। पहला जो विंटर ओलंपिक्स है इसका आयोजन हुआ 1924 में और ये फ्रांस के शमोनिक्स में खेला गया। In which year did India participate in the Winter Olympics for the first time? तो फिर 1964 में पहली बार इंडिया ने विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया। इंडिया की तरफ से कौन से इंडियन प्लेयर हैं जिन्होंने छः बार विंटर ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई किया है, तो आंसर है शिवा केशवन। ओलंपिक डे हर साल तेईस जून को मनाया जाता है। ओलंपिक गेम्स की शुरुआत हुई थी सिक्स अप्रैल 1896 को। पहला जो ओलंपिक गेम था वो ग्रीस के एथेंस में खेला गया था। ओलंपिक गेम्स को शुरू करने का जो क्रेडिट है वो जाता है पियरे डी कॉर्बेटिन को।
ओलंपिक गेम्स का जो आयोजन है वो चार साल के बाद होता है, तो जो इंटरवल पीरियड है वो फोर ईयर का है। ओलंपिक के लोगों में कितने रिंग्स हैं? तो फाइव रिंग्स हैं, तो ध्यान रखेंगे फाइव रिंग्स जो कि फाइव कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। किस ओलंपिक में जो मैस्कॉट है इसको पहली बार इंक्लूड किया गया था? 1972 के ओलंपिक्स में। किस ईयर इंडिया ने पहली बार ओलंपिक्स के लिए अपनी टीम भेजी थी? आंसर इज 1920। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ओलंपिक गेम्स को रेगुलेट करती है? International Olympic committee. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो फ्रेंड लॉसेन स्विट्ज़रलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। करंट में प्रेसिडेंट है थॉमस बैक। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश एंड फ्रेंच। और कितनी इसके मेंबर कंट्रीज़ है? तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा 105 इसकी टोटल मेंबर कंट्रीज़ हैं। तो फ्रेंड ये था हमारा पूरा का पूरा विंटर ओलंपिक्स का सेशन। इसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Thank you so much for watching this video.